साथियों नमस्कार, स्वागत अभिनंदन एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल पर। मैं आपका दोस्त Rajesh Sharma मुखातिब हूँ आपसे एक बार फिर से मुंशी प्रेमचंद की एक और खूबसूरत कहानी तेंतर लेकर के। तो आइए दोस्तों सुनते हैं इस कहानी को, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। आखिर वही हुआ जिसकी आशंका थी, जिसकी चिंता में घर के सभी लोग और विशेषतः प्रसूता पड़ी हुई थी। तीनों पुत्रों के पश्चात कन्या का जन्म हुआ। माता सौड़ में सूख गई, पिता बाहर आंगन में सूख गए और वृद्ध माता सौड़ द्वार पर सूख गई। अनर्थ, महा अनर्थ, भगवान ही कुशल करे तो हो, ये पुत्री नहीं राक्षसी है। इस अभाग्नि को इसी घर में जाना था। अरे आना था तो कुछ दिन पहले क्यों नहीं आई? भगवान सातवें शत्रु के घर भी तेंतर का जन्म न दे। पिता का नाम था पंडित दामोदर दत्त। शिक्षित आदमी थे, शिक्षा विभाग में ही नौकर भी थे, मगर इस संस्कार को कैसे मिटा देते जो परंपरा से हृदय में जमा हुआ था कि तीसरे बेटे की पीठ पर होने वाली कन्या अभाग्नि होती है, या पिता को लेती है या पिता को या अपने को। उनकी वृद्धा माता लगी नवजात कन्या को पानी पी पी कर कोसने। कलमुही है कलमुही, न जाने क्या करने आई है यहाँ। किसी बांझ के घर जाती तो उसके दिन फिर जाते। दामोदर दत्त दिल में तो घबराए हुए थे, पर माता को समझाने लगे, अम्मा तेंतर वेतर कुछ नहीं, भगवान की इच्छा होती है वही होता है। ईश्वर चाहेंगे तो सब कुशल ही होगा। गाने वालियों को बुला लो, नहीं लोग कहेंगे तीन बेटे हुए तो कैसी फूली फिरती थी और एक बेटी हो गई तो घर में कोहराम मच गया। माता, अरे बेटा तुम क्या जानो इन बातों को, मेरे सिर तो बीत चुकी है, प्राण नहीं में समाया हुआ है। तेंतर ही के जन्म से तुम्हारे दादा का देहांत हुआ, तभी से तेंतर का नाम सुनते ही मेरा कलेजा कांप उठता है। दामोदर, इस कष्ट के निवारण का भी कोई उपाय होगा? माता, उपाय बताने को तो बहुत है, पंडित जी से पूछो तो कोई न कोई उपाय बता देंगे, पर इससे कुछ होता नहीं। मैंने कौन से अनुष्ठान नहीं किए, पर पंडित जी की तो मुट्ठियाँ गर्म हुई। यहाँ जो सिर पर पड़ना था वह पड़ ही गया। अब टके के पंडित रह गए हैं, जजमान मरे या जिए उनकी बला से उनकी दक्षिणा मिलनी चाहिए। धीरे से, लकड़ी दुबली पतली भी नहीं है, तीनों लड़कों से हष्ट-पुष्ट है, बड़ी बड़ी आंखें हैं, पतले पतले लाल लाल होठ हैं जैसे गुलाब की पत्ती, गोरा चिट्ठा रंग है, लंबी सी नाक। कल मुई नहलाते समय रोई भी नहीं, टुकर टुकर ताकती रही। ये सब लक्षण कुछ अच्छे थोड़े ही हैं। दामोदर दत्त के तीनों लड़के सांवले थे, कुछ विशेष रूपवान भी नहीं थे, और लड़की के रूप का बखान सुनकर उनका चित्त कुछ प्रसन्न हुआ। बोले, अम्मा जी तुम भगवान का नाम लेकर गाने वालियों को बुलाई भेजो, गाना बजाना होने दो, भाग्य में जो कुछ है वह तो होगा ही।
माता, जी तो हुलसता नहीं, क्या करूँ? दामोदर, गाना न होने से कष्ट का निवारण तो होगा नहीं कि हो जाएगा। अगर इतने सस्ते जान छूटे तो न कराओ गान। माता, चलो बुलाए लेती हूँ बेटा, जो कुछ होना था वह तो हो गया। इतने में दाई ने सौड़ में से पुकार करके कहा, बहू जी कहती है गाना वाला कराने का काम नहीं है। माता, भला उनसे कहो चुप बैठी रहें, बाहर निकलकर मनमानी करेगी। बारह ही दिन है, बहुत दिन नहीं है। बहुत इतराती फिरती थी, ये नहीं करूँगी वह नहीं करूँगी। देवी क्या है, मर्दों की बातें सुनकर वही रट लगाने लगी थी, तो अब चुपके से बैठती क्यों नहीं? मैं तो तेंतर को अशुभ नहीं मानती और सब बातों में मेमों की बराबरी करती है तो इस बात में भी करे। यह कहकर माता जी ने नाइन को भेजा कि जाकर गाने वालियों को बुला ला, पड़ोस में भी कहती जाना। सवेरा होते ही बड़ा लड़का सोकर के उठा और आंख मलता हुआ जाकर दादी से पूछने लगा, बड़ी अम्मा, कल अम्मा को क्या हुआ? माता, लड़की तो हुई है। बालक खुशी से उछल करके बोला, ओहो हो, पेंजनिया पहन पहन कर छुन छुन चलेगी, जरा मुझे दिखा तो दो, दो दादी जी। माता, अरे क्या सौड़ में जाएगा, पागल हो गया हो गया है क्या? लड़के की उत्सुकता नहीं मानी, सौड़ के द्वार पर जाकर के खड़ा हो गया और बोला, अम्मा जरा बच्ची को मुझे दिखा दो। दाई ने कहा, बच्ची अभी सोती है, बालक जरा दिखा दो गोद में लेकर। दाई ने कन्या उसे दिखा दी तो वहां से दौड़ता हुआ अपने छोटे भाइयों के पास पहुंचा और उन्हें जगह जगह कर खुशखबरी सुनाई। एक बोला, नन्ही सी होगी। बड़ा, बिल्कुल नन्ही सी, जैसे बड़ी गुड़िया, ऐसी गोरी है कि क्या किसी साहब की लड़की होगी, ये लड़की मैं लूँगा। सबसे छोटा बोला, हमको भी दिखा दो। तीनों मिलकर लड़की को देखने आए और वहां से बगलें बजाते उछलते कूदते बाहर आए। बड़ा, देखा कैसी है? मजला, अरे कैसे आंखें बंद किए पड़ी थी। छोटा, हमें हमें तो देना। बड़ा, खूब द्वार पर बारात आएगी, हाथी घोड़े बाजे आतिशबाजी। मझला और छोटा ऐसे मगन हो रहे थे मानो वह मनोहर दृश्य आंखों के सामने है। उनके सरल नेत्र मनोल्लास से चमक रहे थे। मझला बोला, फुलवारियां भी होगी। छोटा, हम भी फूल लेंगे। छुट्टी भी हुई, बारें भी हुई, गाना बजाना, खाना पिलाना, देना दिलाना सब कुछ हुआ, पर रस्म पूरी करने के लिए, दिल से नहीं, खुशी से नहीं। लड़की दिन दिन दुर्बल और अस्वस्थ होती जाती थी। माँ उसे दोनों वक्त अफीम खिला देती और बालिका दिन और रात को नशे में बेहोश पड़ी रहती। जरा भी नशा उतरता तो भूख से विकल होकर रोने लगती। माँ कुछ ऊपरी दूध पिलाकर अफीम खिला देती। आश्चर्य की बात तो यह थी कि अब की उसकी छाती में दूध ही नहीं उतरा, यों भी उसे दूध दे से उतरता था।
यों भी उसे दूध देर से उतरता था, पर लड़कों की बेर उसे नाना प्रकार की दूध वर्धक औषधियाँ खिलाई जाती। बार बार शिशु को छाती से लगाया जाता, यहाँ तक कि दूध उतर ही आता था। पर अब की यह आयोजनाएँ नहीं की गई। फूल सी बच्ची कुमलाती जाती थी, माँ तो कभी उसकी ओर ताकती भी नहीं थी। हाँ, नाइन कभी चुटकियाँ बजाकर चुमकारती तो शिशु के मुख पर ऐसी दयनीय, ऐसी करुण वेदना अंकित दिखाई देती कि वह आंखें पहुंचती हुई चली जाती थी। बहू से कुछ कहने सुनने का साहस नहीं पड़ता। बड़ा लड़का सिद्धू बार बार कहता, अम्मा बच्ची को दो तो बाहर से खेला लाऊं, पर माँ उसे झिड़क देती थी। तीन चार महीने हो गए। दामोदर दत्त रात को पानी पीने उठे तो देखा कि बालिका जाग रही है। सामने ताक पर मीठे तेल का दीपक जल रहा था। लड़की टकटकी बांधे उसी दीपक की ओर देखती थी और अपना अंगूठा चूसने में मगन थी। चुप चुप की आवाज़ आ रही थी। उसका मुख मुरझाया हुआ था, पर वह न रोती थी न हाथ पैर फेंकती थी। बस अंगूठा पीने में ऐसी मगन थी मानो उसमें सुधा रस भरा हुआ है। वह माता के स्तनों की ओर मुँह भी नहीं फेरती थी, मानो उसका उन पर कोई अधिकार है ही नहीं, उसके लिए वहाँ कोई आशा नहीं। बाबू साहब को उस पर दया आई। इस बेचारी का मेरे घर जन्म लेने में क्या दोष है? मुझ पर या इसकी माता पर कुछ भी पड़े उसमें इसका क्या अपराध है? हम कितनी निर्दयता कर रहे हैं कि कुछ कल्पित अनिष्ट के कारण इसका इतना तिरस्कार कर रहे हैं। मानो कि कुछ अमंगल हो भी जाए तो क्या उसके भय से इसके प्राण ले लिए जाएंगे? अगर अपराधी है तो मेरा प्रारब्ध है। इस नन्हे से बच्चे के प्रति हमारी कठोरता क्या ईश्वर को अच्छी लगती होगी? उन्होंने उसे गोद में उठा लिया और उसका मुख चूमने लगे। लड़की को कदाचित पहली बार सच्चे स्नेह का ज्ञान हुआ। वह हाथ पैर उछालकर गूं गूं करने लगी और दीपक की ओर हाथ फैलाने लगी। उसे जीवन ज्योति सी मिल गई। प्रातःकाल दामोदर दत्त ने लड़की को गोद में उठा लिया और बाहर लाए। स्त्री ने बार बार कहा, उसे पड़ी रहने दो, ऐसी कौन सी बड़ी सुंदर है, अभागिन रात दिन तो प्राण खाती रहती है, मर भी नहीं जाती कि जान छूट जाए। किंतु दामोदर दत्त ने नहीं माना। उसे बाहर लाए और अपने बच्चों के साथ बैठकर खिलाने लगे। उनके मकान के सामने थोड़ी सी ज़मीन पड़ी हुई थी। पड़ोस के किसी आदमी की एक बकरी उसमें आकर चरा करती थी। इस समय भी वह चल रही थी। बाबू साहब ने बड़े लड़के से कहा, सिद्धू जरा उस बकरी को पकड़ो तो इसे दूध पिलाएं, शायद भूखी है बेचारी। देखो तुम्हारी नन्ही सी बहन है ना, इसे रोज हवा में खिलाया करो। सिद्धू को दिल्ली की हाथ आई। उसका छोटा भाई भी दौड़ा। दोनों ने घेर कर बकरी को पकड़ा और उसका कान पकड़े हुए सामने लाए। पिता ने शिशु का मुँह बकरी के थन में लगा दिया। लड़की चुबलाने लगी और एक क्षण में दूध की धार उसके मुंह में जाने लगी। मानो टिमटिमाते दीपक में तेल पड़ पड़ जा मानो टिमटिमाते दीपक में तेल पड़ जाए। लड़की का मुँह खिल उठा। आज शायद पहली बार उसकी क्षुधा तृप्त हुई थी। वह पिता की गोद में हुमक हुमक कर खेलने लगी। लड़कों ने भी उसे खूब नचाया, कुदाया। उस दिन से सिद्धू को मनोरंजन का एक नया विषय मिल गया। बालकों को बच्चों से बहुत प्रेम होता है। अगर किसी घोंसले में चिड़िया का बच्चा देख जाएँ तो बार बार वहीं जाएँगे। देखेंगे कि माता बच्चे को कैसे दाना चुगाती है, बच्चा कैसे चोंच खोलता है, कैसे दाना लेते समय परों को फड़फड़ा कर चें चें करता है। आपस में बड़े गंभीर भाव से उसकी चर्चा करेंगे। अपने अन्य साथियों को ले जाकर उसको दिखाएँगे। सिद्धू ताक में लगा देता, कभी दिन में दो दो तीन तीन बार पिलाता। बकरी को भूसी चौकर खिलाकर ऐसा पर्चा लिया कि वह स्वयं चौकड़ के लोभ में चली आती और दूध देकर चली जाती। इस भांति कोई एक महीना गुजर गया, लड़की हष्ट पुष्ट हो गई, मुख पुष्प के समान विकसित हो गया, आँखें जग उठी, शिशु काल की सरल आभा मन को हरने लगी। माता उसको देख देख कर चकित होती थी। किसी से कुछ कह तो नहीं सकती, पर दिल में आशंका होती थी कि अब वह मरने की नहीं, हम ही लोगों के सिर जाएगी। कदाचित ईश्वर इसकी रक्षा कर रहे हैं, तभी तो दिन दिन निखरती आती है। नहीं, अब तक इस, अब तक ईश्वर के घर पर पहुँच गई होती। मगर दादी माता से कहीं ज़्यादा चिंतित थी। उसे भ्रम होने लगा कि वह बच्चे को खूब दूध पिला रही है, सांप को पाल रही है। शिशु की ओर आँख उठाकर भी नहीं देखती। यहाँ तक कि एक दिन कह बैठी, लड़की का बड़ा छो करती हो। हाँ भाई, माँ हो कि नहीं, तुम नहीं छो करोगी तो कौन करेगा? अम्मा जी, ईश्वर जानते हैं जो मैं इसे दूध पिलाती हूँ। अरे तो मैं मना थोड़े ही करती हूँ, मुझे क्या गरज पड़ी है कि मुफ्त में अपने ऊपर पाप लूँ, कुछ मेरे सिर तो जाएगी नहीं। अब आपको विश्वास ही नहीं आए तो क्या करें? मुझे पागल समझती हो? वह हवा पी पी कर ऐसी हो रही है। भगवान जाने अम्मा, मुझे तो अचरज होता है। बहू ने बहुत निर्दोषिता जताई, किंतु वृद्धा सास को विश्वास नहीं आया। उसने समझा वह मेरी शंका को निर्मूल समझती है, मानो मुझे इस बच्ची से कोई बैर है। उसके मन में यह भाव अंकुरित होने लगा कि इसे कुछ हो जाए तब यह समझे कि मैं झूठ नहीं कहती थी। वह जिन प्राणियों को अपने प्राणों से भी अधिक समझती थी, उन्हीं लोगों की अमंगल कामना करने लगी, केवल इसलिए कि मेरी शंकाएँ सत्य हो जाए। वह यह तो नहीं चाहती थी कि कोई मर जाए, पर इतना अवश्य चाहती थी कि किसी के बहाने से मैं चेता दूँ कि देखा तुमने मेरा कहा नहीं माना, यह उसी का फल है। उधर सास की ओर से ज्यों-ज्यों यह द्वेष भाव प्रकट होता था, बहू का कन्या के प्रति स्नेह बढ़ता था। ईश्वर से मनाती रहती थी कि किसी भांति एक साल कुशल से कट जाए तो इनसे पूछती।
कुछ लड़की का भोला भाला चेहरा, कुछ अपने पति का प्रेम वात्सल्य देखकर भी उसे प्रोत्साहन मिलता था। विचित्र दशा हो रही थी। न दिल खोलकर प्यारी कर सकती थी, न संपूर्ण रीति से निर्दय होते ही बनता था, न हँसते बनता था, न रोते। इसी भांति दो महीने और गुजर गए और कोई अनिष्ट नहीं हुआ। तब तो वृद्धा सास के पेट में चूहे दौड़ने लगे। बहू को दो चार दिन ज्वर भी नहीं जाता कि मेरी शंका की मर्यादा रह जाए। पुत्र भी किसी दिन पैर गाड़ी पर से नहीं गिर पड़ता, न बहू के मैके ही से किसी के स्वर्गवास की सुनावनी आती है। एक दिन दामोदर दत्त ने खुले तौर पर कह भी दिया कि अम्मा, यह सब ढकोसला है, तेंतर लड़कियां क्या दुनिया में होती नहीं है, तो सबके सब माँ बाप मर ही जाते हैं। अंत में उसने अपनी शंकाओं को यथार्थ सिद्ध करने की एक तरकीब सोच निकाली। एक दिन दामोदर दत्त स्कूल से आए तो देखा कि अम्मा जी खाट पर अचेत पड़ी हुई है। स्त्री अंगीठी में आग रखे उनकी छाती सेक रही है और कोठरी के द्वार और खिड़कियां बंद है। घबरा करके कहा, अम्मा जी क्या दशा है? स्त्री, दोपहर से ही कलेजे में एक सूल उठ रहा है, बेचारी बहुत तड़प रही है। दामोदर, अरे मैं जाकर डॉक्टर साहब को बुला लाऊं, देर करने से शायद रोग बढ़ जाए। अम्मा जी, अम्मा जी कैसी तबीयत है? माता ने आंखें खोली और कराहते हुए बोली, बेटा तुम आ गए, अब नहीं बचूंगी। हाय भगवान, अब नहीं बचूंगी। जैसे कोई कलेजे में बर्छी चुबा रहा हो, ऐसी पीड़ा कभी नहीं हुई थी। इतनी उम्र बीत गई, ऐसी पीड़ा कभी नहीं हुई। स्त्री, वह कलमुई छोकरी न जाने किस मनहूस घड़ी में पैदा हुई है। सास, बेटा सब भगवान करते हैं, ये बेचारी क्या जाने। देखो मैं मर जाऊं तो उसे कष्ट मत देना। अच्छा हुआ मेरे सिर आई, किसी के सिर तो आती ही, मेरे ही सिर सही। हाय भगवान, अब नहीं बचूंगी। दामोदर, जाकर डॉक्टर बुला लाऊं, अम्मा अभी लौट आता हूँ। अम्मा जी को केवल अपनी बात की मर्यादा निभानी थी, रुपये न खर्च कराने थे। बोली, नहीं बेटा, डॉक्टर के पास जाकर क्या करोगे? अरे वह कोई ईश्वर है? डॉक्टर के पास जाकर क्या करोगे? अरे वह कोई ईश्वर है? डॉक्टर अमृत पिला देगा, दस बीस वह भी ले जाएगा। डॉक्टर वैद से कुछ नहीं होगा। बेटा तुम कपड़े उतारो, मेरे पास बैठकर भागवत पढ़ो। अब नहीं बचूंगी, अब नहीं बचूंगी, हाय राम। दामोदर, तेंतर बुरी चीज़ें मैं समझता था कि ढकोसला है। स्त्री, इसी से मैं उसे कभी नहीं लगाती थी। माता, बेटा बच्चों को आराम से रखना, भगवान तुम लोगों को सुखी रखे। अच्छा हुआ मेरे ही सिर गई, तुम लोगों के सामने मेरा परलोक हो जाएगा। कहीं किसी दूसरे के सिर जाती तो क्या होता। राम, भगवान ने मेरी विनती सुन ली, हाय हाय। दामोदर दत्त को निश्चय हो गया कि अब अम्मा नहीं बचेगी। बड़ा दुख हुआ। उनके मन की बात होती तो वह हम माँ के बदले तेतर को नहीं स्वीकार करते। जिस जननी ने जन्म दिया, नाना प्रकार के कष्ट झेलकर उनका पालन पोषण किया, अकाल वैधव्य को प्राप्त होकर भी उनकी शिक्षा का प्रबंध किया, उसके सामने एक दुधमुही बच्ची का क्या मूल्य था, जिसके हाथ का एक गिलास पानी भी वह नहीं जानते थे। शोकातुर हो कपड़े उतारे और माँ के सिरहाने बैठकर भागवत की कथा सुनाने लगे। रात को बहू भोजन बनाने चली तो सास से बोली, अम्मा जी तुम्हारे लिए थोड़ा सा साबूदाना छोड़ दूँ? माता ने व्यंग करके कहा, बेटी अन्न बिना न मारो, भला साबूदाना मुझसे खाया जाएगा, जाओ थोड़ी पूरियां छान लो, पड़े पड़े जो कुछ इच्छा होगी खा लूँगी, और कचौरियाँ भी बना लेना। मरती हूँ तो भोजन को तरस तरस कर क्यों मरूँ? अरे थोड़ी मलाई भी मंगवा लेना चौक चौक में से, फिर थोड़े खाने आऊँगी बेटी, थोड़े से केले भी मंगवा लेना, कलेजे के दर्द में केले खाने से आराम होता है। भोजन के समय पीड़ा शांत हो गई, लेकिन आधा घंटे बाद फिर जोर से होने लगी। आधी रात के समय कहीं जाकर उसकी आंख लगी। एक सप्ताह तक उनकी यही दशा रही। दिन भर पड़ी कराह करती, बस भोजन के समय जरा वेदना कम हो जाती। दामोदर दत्त सिराने बैठे पंखा जलते और मातृ वियोग के आगत शोक से रोते। घर की मेहरी ने मोहल्ले भर में एक खबर फैला दी। पड़ोसी ने देखने आई तो सारा इल्ज़ाम बालिका के सिर लगा दिया। एक ने कहा, यह तो कहो बड़ी कुशल हुई कि बुढ़िया के सिरी गई, नहीं तो तेंतर माँ बाप दो में से एक को लेकर तभी शांत होती है। देव नहीं करे कि किसी के घर तेंतर का जन्म हो। दूसरी बोली, मेरे तो तेंतर का नाम सुनते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं, भगवान बांझ रखे पर तेंतर का जन्म नहीं दे। एक सप्ताह के बाद वृद्धा का कष्ट निवारण हुआ। मरने में कोई कसर नहीं थी। वह तो कहो पुरखाओं का पुण्य प्रताप था। ब्राह्मणों को गोदान दिया गया, दुर्गा पाठ हुआ, तही तब कहीं जाके संकट कटा। तो साथियों, यहाँ आपने देखा कि किस तरह के नाटक बुढ़िया के द्वारा रचे गए अपनी बात को सिद्ध करने के लिए, किस तरह उसने जो है अपने आप को बीमार घोषित किया। आ, तो एक बहुत ही खूबसूरत कहानी यहाँ आपने सुनी और अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, धन्यवाद।